नुमर वसनत वासिपं एक वचन हम पड़ेंगे तिरुपोन, एरेमिया हम देखेंगे एरेमिया मुपती ओराद अधिगारं 31 अधियाय जेरेमिया चाप्टर 31 वर्स 14 एरेमिया चाप्टर 31 वर्स 14 एरेमिया एक तीसवा अध्याय चोधय नंबर का वच्छन मैं याजकों को चिक्नी वस्त्वों से अती तिरुप्त करूँगा और मेरी प्रजा मेरे उत्तम दानों से संतुष्ट होगी यहवा की यही वाणी है तमिल में यह आखरी बाद का वच्छन यह आखरी प्रजा मेरे उत्तम दानों से संतुष्ट होगी यही वाणी है और अंग्रेजी में लिखा गया है मेरी प्रजा जो है उत्तम चीजों से या अच्छी बातों से संतुष्ट होगी ऐसा यहवा कहता है तो आज मैं आपके बीच में क्या कहूंगा आप लोग परमेश्वर की भलाई का अनुभाव करोगे आप परमेश्वर के भलाई का अनुभाव करोगे अब ये परमेश्वर की भलाई, परमेश्वर की क्रिपा ये सब हमका पहले से मालव हो लेकिन आप लोग सोचने के जैसे कोई साधारन बात नहीं है, बहुत बड़ी बड़ी बात है अगर परमेश्वर अपनी भलाईयों से तुरो में थुरुप्त करेगा तो आपका शीवन ऐसा नहीं रहेगा अभी अप थुरुप्त हो क्या? लेकिन परमेश्वर आपको तुरुप्त कर सकता है परमेश्वर अपनी भलाईय से तुम्हे तुरुप्त करेगा अवलाव आशुरोधी पर उँग नाला नावंद अंदलोग दिरुप्तियालन सोलवे मुडियादी निगे सैटिस्वाई निचेमा आईडवी निगे अर उतना वो तुम्हे आशिशीत करेंगे कि आप बोली नहीं पाऊगे कि नहीं मैं तुरुप्त नहीं हूँ उसमें ही नहीं हम हर बात में खुश होंगे परिवार में बहुत खुश होंगे पैसे में कोई कमी नहीं होगी और सबसे उपर आरुग्यत होगी और मैं कहता हूँ स्वास्ति हमारा धन है वही बहुत महत पूर है और देगो परमेश्वर की भलाई तुम्हें जो है स्वास्थ देगा और परमेश्वर की कृपा तुम्हें जो है धन संपत्ती देगा और परमेश्वर की भलाई तुम्हें जो है का आनंद में परिवार देगा इस चर्च में अर हर बात में अब सर्वत्तम होंगे परमेश्वर ने कहा है और देखो वचनों में कहा गया है परमेश्वर कहते हैं कि मेरी प्रजा को में उत्तम बातों से संतुष्ट करूँगा ऐसा यहवा कहता है मैं अपसे बात कहता है और हाली में मैं एक बातों के बारे में पढ़ रहा हूँ कर्मा बोल कि चीज़े अंगरेसी में उसे कर्मा साइकल कहा जाता है कर्मा साइकल इंड धर वंदगे कर्मा साइकल जो है यह कर्मा साइकल जो है यह जो है नियम जैशा है नमब इनना वेदे के रहो हो आप पड़िया वंदु टेर को। हम जो बोएंगे जो करेंगे वो वैसे ही आता रहेगा। इधले प्रच्छन ना इननना है। अविसमे समस्या क्या पुछेते हो। सिलनेतले नीगे वेदे चिदु मत्टों वरादे। आप जो बोते हो कभी-कभी वो जो आपको ना मिलकर आपके बच्चों को मिले ऐसा हो सकता है। ये एक स्वाभाविक चक्र है। लेकिन अब मैं यहाँ वो करमा साइकल के बारे में बोलने के लिए नहीं। आप लोग बोएं और बच्चे कटनी काटने के बारे में कहने के लिए हुआ है हम ये कर्मा साइकल तोड़ कर उसके अपार एक आशीश में जाना है आप बोगे आपके बच्चे कटनी काटेंगे अच्छी बाती है लेकिन हम कुछ अनुभाव के बीना उसमें से चले जाएं तो फिर क्या हुआ परमेश्वर चाहता है कि वह आपको भी आशीश दे आर आपके बच्चों को भी आशीश दे मैं जो कहा हुआ आपको समझ में आ रहा है और आज में जो बताने वाला हुँ वो ये कर्मा साइकल को तोड़ कर उसके ऊपर एक आशीश है उसे हम पाना है उसके बारे में बताऊंगा ये बोना और काटना ये जो है इस भूमी की ववस्ता है नियम है आरे जो है उत्पत्ती आठवी अध्याय में लिखा गया है जब तक स्रिष्टी है बोने और काटने का नियम अंद तक चलता रहेगा ये अच्छी व्यवस्ता है लेकिन स्वभाविक तोर पे होने वाली एक बात है सिधान्त है उसमें भी हमेजे परिणाम मिलेंगे लेकिन इसके उपर भी एक नियम है वो ये परमेशर की भलाई ईश्य नहीं कहा है आकाश में उड़ते पंची को देखो ना तो वो बोते हैं ना तो काटते हैं जब उनको भी तो आपका स्वर्गे पिता खिलाता है आए सारी पंचीं कैसे खाते हैं ना तो वो बोते हैं ना वो कारते हैं वो कैसे खाते हैं पूछे तो क्योंकि परमेशर की भलायी की वज़ängt है से परमेशर है उन्हें उने खिलाते उनको मैं ही जीवित रगता हैं नान नादा फीट पन रहें मैं उन्हे खिलाता हूं नान नादा बलेस पन रहें मैं उन्हे आशिशित करता हूं मेरी वजे से वो खाते हैं हौर वड़ा गुटनेस हौर आउला नला आउला एरकमूलोर पात्तिंगा आधा वंदे परड़ पूट टिकरा रहा है और इतने अच्छे इतने भले उनमे इतनी करुणा है देखो कि वो उन्हें जो जीन्दा रखने के लिए सब रखते हैं अपना में यह नल्ला कारें वेदे के कुड़ा दा तो क्या पास्च वर हम कोई अच्छा काम करना नहीं क्या अच्छे बातों को बोईएं भूमी ले रिकरों पारगें भूमी वोला नाला इदो और माराद प्रमान और इंपोर्टन प्रिंसिपल इदो सही नों बात तेंगें नई जब तक हम इस भूमी में है यहां का एक नियम है यहां की कुछ व्यवस्ता है जब तक हम बोईगे न यहां काटेंगे नहीं तो यहां पर जो करना है वो करते रहना है और यह एक अच्छा निवेश है पानत पेरुकर्ट पाला वळी के रिखे और पैसे बहुत बटोरने के लिए या पैसे खटा करने के लिए बहुत तरीक है ना सोला दूंगली पुरी दा मैं कहारा है पाला पैसे पाने के बहुत तरीक है नर्या विदतला पानत आम मुल्टिप्लाइ पानना मुड़ियों बहुत तरीकों से हम पैसों को बढ़ा सकते हैं वैसे स्वाभाविक तौर पे बहुत तरीक है नर्या कारियों यूस पनला तो बहुत से कारियों काम इस्तमाल कर सकते है आना येदुमे सहीया हमें सुपनाचला आंट नमलेक पनता कुड़िक मोड़ियां। लेकिन कुछ भी किये बिनाभी परमेश और आलोकिक तौर पे हमें जो है पैसे दे सकता है। आना नमले नाचला सहीयर कारिया में अम शेंजिट दार करहा हूँ। लेकिन ये जो सोभाविक तौर पे हमें करना चेह हम करते रह talkinionakin इसलिक है आलोक ये तौर पे हमारे लिए करेंगे हमें विशवास करने सीखना है नैचरल आफ ना कारी हैं सही कोड़ा थै tut he मैं ये नहीं कहराँ कि तूम ना उसके उपर एक कारी हमें जाने लो अधिक मेला आण्डर रेकर हार नो की पाकर होंगले आउर भैंगे र्मासरो दिकर हो रार करें उसके ऊपर एक परमेश्वर उसे देखने वाले को परमेश्वर भैंकर रूप से आशिशीत करता है Hallelujah God will satisfy you with His goodness परमेश्वर जो है अपनी भलाईयों से तुमें त्रुप्त करेगा यह हम कैसे जानना है देखो हमारी समच्या क्या है पुछेंतों हमारे आश्चेतन मन में हमारे आउचेतन मन में मतलब जो है कही ना कई हमारे विचारों में हम ये सोचते हैं कही ना कोई दिल के कोने में हमको और बदलना है हमको और प्रात्ना करना है हमें और सुधरना है अभी दोना परमेशर मुझे आशिश देगा अपने नुगले लोड़े इरुद यों सोलिद ऐसा आपको रिदय कहता है हम अंदालों के जेबी के लिए हम उतना प्रार्तना नहीं कर रहें और उसके पर से जो गवाईयां देते उनकी गवाईयां कैसी है मैं कष्ट में था और मैं आशों से प्रार्तना किया परमेशने मेरी प्रार्तना सुनकर ये चमतकार किये तो हम जे प्रार्तना करने की कोशिश कर ते कभी-कभी हम अच्छा प्रार्तना करे के भी कुछ नी होता है तिर हम सोसें क्यों प्रभु इतनी प्रार्तना करके भी नहीं वा लेकिन इसे हम कई बर प्रार्तना करके सब करने की कोशिश करते फिर भी कुछ रुकावट आती रहती लेकिन एक बात मैं आपसे कहता हूँ लोग ऐसे सोसे मैं बदलूँगा तो प्रभु मुझे आशीश देंगे मैं यो छोड़ दूँगा तो प्रभु मुझे आशीश देंगे कुछ बाते हमें छोड़ना ही है बदलना ही है अच्छी तरह सुनगा कहीं जाके भार ऐसे मत बोल दो एक पास्चर है वो कहते है तुम कुछ बदले होगे नहीं तो भी चलेगा प्रभु तुमें आशिष जेते रहेंगे बोलती और एक ग्यारा सालों में मैं एक बात जान गिया हम क्या भी प्रचार करो कुछ लोगों को वो पुराना पेंटिकोस्टल प्रचार ही पसंद आएगा क्योंकि वो ही बहुत इन्याईक लगता है और मेरा प्रचार जो बहुत इन्याई दिखता है तो मैं चाहिए कितना भी बोलू कुछ लोगों को वो उस प्रकार का प्रचारी पसंद आता है लेकिन मैं वोस टाइप में आई नहीं पाता हूँ अच्छी तरह सुने परमेशर कैसे किसी को आशीशित करता है वो बहुत सुधर गया इसस मुझच चोड़ दिया परमेशर किसी येपड़ जा कर वो अपनी भलाई प्रगट करता है उसके पर कुछ अच्छाई करता है इसके तवारा बताते कि मैं कितना अच्छा हूँ उसके रहा के चमत कार करते और इसके द्वारा कितने भले हैं बताते तेली उगले को और नल्ल कारे माल सेंजीट रुगे हर दिन तुमारे कुछ अच्छा कारे करते यह नल्ला ड्रस पोड़े डुरी करींगे आज आप अच्छे कपड़े पहने हो अधा आणडर कुड़ते किरुब है वो परमेशर की कृपा है नला साप्ट वंदर पीगे वीटले अच्छा खा के आये होंगे घर्टे अधा आणडर कुड़ते आणडर गुडनेस तरी मांगे वो परमेशर की भला है पता है आपको उनकी भलाई है वीटले रिगरों हम घर में है सिलर प्लाटफोर्म ले रिगरांगा कुछ लोग रास्ते पे है आज हम एक घर में है बोलेंगे तो वी प्रभु की कृपा है हमारे पर इसलिए हम एक थच्छत के तले घर पे है इन सारी बातों के लिए हम सरहाना करने सीखना है परमेश ने मुझे दो बच्चे दिये है सोच के देखते इतनी खुशी होती और अपनी भलाई जो हर दिन हमारी चीवने प्रगट करते और हर दिन लोगों को समझ आई या ना ये लेकिन आप जान लो कि प्रभु ही उनके लिए भलाई करते लेकिन हम प्रभु को बराबर समझ नहीं पाते ये ना क्योंकि परमेश वर को हम हमारी समझ के अनूसार हमारे दर्जे से देखते और हर बात में हम से भी बड़े हैं एक उधारन देता हमारा बच्चा आकर हमारे पास एक शू लेकर दो एक गड़ी लेकर दो एक बैट लेकर दो हम क्या बोलेंगे पता हैं लेके देंगे आगले एक्जाम में तुम पहले अच्छा आंक लेकर आओ पहले अच्छे मार्क लो और ये पुरा मैन अच्छे से तुम चल के दिखाओ और मेरी हर बात मान के दिख Springs यह सब तुम करोगे तो इससे भी बड़ वाच लेकर कि दी है इससे भी बड़ी बैट लेकर के दे है इससे भी बड़ा बड़ा लेक्र क्ट लेकिन पहले निमार नो पहले तुम बदलना है पहले तुम अच्छा सुदर के दिखाओ फिर मैं तुमारे लेक करूँगा तुम अच्छे marks लेके दिखाओ और अगले exam में तुम फर्स्ट rank लाके दिखाओ मैं तुम क्या लेके दूँगा ये हमारा दर्जा है हमारे बच्चे कुछ मांगे तो हमारे बाइला यही आएगा पहले तुम आता पिता की बात सुन पहले यह यह बात तुम बदलो तभी तो नहीं माबाप कोई खुशी होगी लेकी देने में तो हम क्या सोसे परमेशर भी ऐसा ही है सोसे वैसे हम भी हर बात में ठीक ठाक होंगे तो यह प्रभू हमें देंगे अपड़ी नम्मन एनन चीकिरों अइसा हम सोसते हैं लेकिन परमेशर ऐसे नहीं है मैं बदाता हूँ परमेशर कैसे हैं अब बच्चे आकर मांगता है अब परमेशर के पास बच्चे मांगते हैं सम्हाँ डाड़ी मुझे एक वाच लेकर दो अब परमेशर है अब परमेशर क्या करेंगे दो वो बच्चा बरावर पढ़ता ही नहीं अंदमारी पुल्ले है थे ऐसा एक बच्चा है वो अब परमेशर आकर बहुते लोग ऐसे सुचे प्रेम से आकर बोलेंगे तो अगले मैंने अच्छा फर्स्ट राइंक लाएगा तो मितचे वाच लेकी दूँगा नहीं और मेशर कैसे करते है पुछे दे वो बच्चे को ले जाकर वो वाच देते है और एक ले जाकर देते है और हमेशा अपनी भलाई दिखाते है रहते है मुझे ध्यान से सुने और यह आशा करते हैं कि वो बच्चा आने वाले दीने में फर्स्ट राइंक लाएगा और ना लाएद फर्स्ट राइंक एड़कों शोलिटे और एक दिन जरूर फर्स्ट राइंक लाएगा यह आशा करते हैं जाकर अपनी भलाई दिखाते रहते और बच्चा लेता रहता उसका अनुभाव करता रहता है और एक दिन उस बच्चे को पता चल जाता है यह अपपा यह उलो सहीम होदे मेरा पिता जब मेरे लिए इतना करता है यह अपपा उड़े विरुपता ना यह सही कोड़ाद तो फिर मेरे पिता की इच्छा मैं क्यो पूरा नहीं करना है और उनकी इच्छा है कि मैं फर्स्ट राइंक लाओ मेरे सोचने समस्ट और मांगने से भी ज़्यादा मेरे लिए करते है जब वो मेरे साथ ऐसे है तो मैं उनकी अपिक्छा पे क्यो न खरे उतर कर फर्स्ट राइंक लाकर दिखा और एक दिनो बच्चा फर्स्ट राइंक लाएगा और ऐसा परमेश्वर विश्वास करते है और उनका भरोसा कभी है सफलने होगा और कल में बहुत सी बाते सोच कर देख रहा था और कितने जो उद्धार नहीं पाए हुए जवान बच्चे उद्धार पाए ऐसे बच्चे जो प्रभू से बहुत दूर हो गए था और वो कैसे प्रभू में आए ये सोच कर देखेंगे तो उसके पीछे जाकर परमेश्वर अपनी भलाई दिखाते रहे और थोड़ा दीन वो आनन्द उठाते वे जो ये दूर जा रहा था लेकिन वो आगया अध्मारे नरिय पसंग वरू आँगए ऐसे बहुत से बच्चे आए इनके ये यंदवाले पसंगले पती कावल ये इलने इसले मुझे किसी जवान बच्चे के बारे में चिंता ही नीए तुम कहीं भी जाओगे ते एक दिन आओगे मुझे पता है और पहले कभी ऐसा नहीं होता था उतना अप जवान बच्चे प्रभु में आ रहे परमेश्वर जाकर अपनी भलाई दिखाते जा रहे वो बहुत अच्छे देख और विश्वास करते और चाहते कि मैं अपनी भलाई दिखा कर इनको बदलू और वो बदलेंगे और रोमे के दूसरा अध्याय में कहा गया है चौते वच्चन में परमेश्वर की भलाई या परमेश्वर की क्रिपा हमें पश्चाता आपकी और ले जाता है वो वच्चन अपढ़ कर देखो बहुत अच्छा वच्चन है और परमेश्वर की कृपा को तुछ न जानो उनकी भलाई को तुम जो तुछ न जानो और उनके धीरज को तुम हलका न लो वो लोगों के पर धीरज है रखे वे वो लोगों के पास अपनी भलाई दिखाते हैं वो ठीक नहीं है फिर भी वो धीरज से और ऐसा इंसान जब उस बाद उनकी भलाई का अनुभाव करता रहता तो एक दिनों प्रभु के पास आएगा अपड़ीने आंडर ओडे नंभीक है ऐसा परमेश्वर का भरोसा है परमेश्वर की भलाई हमें पश्चाताप की और ले जाएगा मैं कहा रहा हूँ समझ में आ रहा है हमें पश्चाताप की और कौन ले जाता है पहले भलाई पहले उनकी कृपा उनकी कृपाई जो है हमें जो है उधार की और ले जाता है पश्चाताप की और पहले पश्चाताप फिर आप परमेश्र की भलाई देखो पहले तु अपना मन फिरा, सब छोड़, फिर प्रभु तु मैं आशीश थेगा पहले किन परमेशर कहते हैं, पहले मैं आशीश दूगा, उसको फिर वो अपना मन फिराएगा तु बाइबल क्लास में मैंने बताया देखो और आखिर में मैंने खर्पने के देख Moru Church का और हमारे चर्च में आने वाली मैं बार-बार उनसे बोलती हौ मा इसब छोड़ दे मा तभी हमें आशिष आएगा सुनने के लिए अच्छा ही है यही बहुत से पास्चर कहते हैं लेकिन कल संदेश सुनने के बाद परमेश्वर मेरी मा को भी आशिष देंगे मैं विश्वास करती हूं क्योंकि वह सोची के जो है यह सब घर वाले ऐसे रहने के वज़े से हमारे आशिष रुकाव़ाइट वास में आशिष रुकाव दिए? आपने कभी ऐसा सोचा है क्या? यही आपने सोचा होगा कभी-कभी हम सोचें इसकी वज़े से आशी शुरुखा है, उसकी वज़े से आशी शुरुखा होगा और बहुत सी पत्नियों ने सोचा होगा कि मेरे पती के वज़े से हमारे घर का आशी शुरुखा होगा और कुछ पती सोचेंगे मेरी पत्नी के वजे से घर काशी शुलकाँ बार एंवा ने मेरी तको फिरसह साभाहा झाह दा आपको नहीं लगा हो गा होगा कुछ लोगोगा को लेकिन जादा पर आंव तर पे लगता है तो उसस्टर को ऐसा महसुस हुआ कि मेरी मा ऐसा करती है शायद इसके लिए जो है घर में आशिश नी होगा इसाब छोड़ेंग इतना प्रभू आशिश देगा लेकिन कल एक बात उनको समझ में आगए अभी तक उस मा ने जए परमेश्वर की भलाई का अनुभाव नहीं किया उस इन कोई उने लेक्चर देने की ज़रुवते हो खुद छोड़ कर आजाएगी मैं जो कहरो हो समझ में आ रहा है अभी तक उस मा ने जए परमेश्वर की भलाई का अनुभाव नहीं किया अगर यह उनको पता चल जाए तो हो सब को छोड़ चोड़ के आ जाएगी मैं कभी किसी लोगों को देखकर यह छोड़ दो वो छोड़ दो मैं बोलता ही नहीं मैं बोलता ही नहीं इस वजे से बहुसे लोग मेरे बारे में क्या सोचने पता है कुछ लोग कुछ पास्टबार मुझे क्या समझते पता है मुझे एक डरपोप पास्टर समझते इनको बोलने की हिम्मत नहीं है क्योंकि ऐसा सब बोलेंगे तो जोग छोड़के चले जाएंगे चर्च इसने लोगों को चर्च में जो बनाए रखने के लिए कुछ भी ऐसा बोलते नहीं हिम्मत नहीं है और एक दिन में जो फेस्बुक में चेंबूर चर्च का फोटो डाला चेंबूर चर्च आए उनको पता होगा और लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे तो पातिंगे ना सिला फोटोस इरुकों कुछ फोटोस है उसमें दो-तिन फोटोस है उसमें दूसरे भगवानों का तस्वीर है और एक बार हमने फोटो निकाल कर वो फेस्बुक में डाला हमने फोटो में ध्यान नहीं दिया कि वो जो दिवार पे कुछ वहाँ पर उस हौल के दिवार में जो फोटोस है वो भी इसमें आ गया है, हमने ध्यान नहीं दिया और फेस्बुक में कुछ गल्तियां है कि आ धूनने के लिए एक ग्रूप बैठी है और चार से विदेश चे एक जन मुझे संदेश भेज रहे अनिल मैंने तुम्हारे पर बहुत भरोसा रखा था और तुम्हारे पर मुझे बड़ा दुख हो रहा है मैंने सचा मैंने तुम्हारे नहीं कुछ भी नहीं बुरा किया ऐसा वो कोई देश में मैं कौँ से देश में हूँ और देखकर ही कई साल हो गये मैंने इनका क्या भिगाड़ा तुम क्यों अपने चर्च में दूसरे भगवानों का फोटो रखे मैं जूट नहीं बोल रहा है जो बात हुई थी वो ही बता रहा हूँ और मैं वो समझाने के अंदर उन्होंने चटपट चटपट अपने उनको जो कहना ता कह दिया उन्होंड़ा चर्च लवारा पनकार हिंदू बिलीवेस संदोश पट्ट तिका अंदर फोटो वेची रिगए और तुम्हारे चर्च में आने वाले हिंदूर अमीर विश्वासियों को खुश करने के लिए तुमने फोटो रखा है सबसे पहले तो हम कैसे प्रकार का चर्च कैसे चला रहे उनको पता ही नहीं मैंने कहा तुमने बहुत जल्दबाजी में शब्दो को बोल दिया अब वो वापस उठा नहीं सकते मैंने कहा तुमने के लिए हफ्ते में दो खंटे के लिए वो जगए होटल में किराया पिले और हफ्ते में दो तीन खंटे के लिए हम आजा के आराधना करके आते और वो तस्वीरे मैंने नहीं लगाए है वो होटल वाले होखा है और वो दूसरे का जगा है वो उसकी मर्जी जो लगाना है निकालना है उसे मैं जाकर निकालो बोल नहीं सकता हूँ कुछ पास्टर एसा सोसे कि उनके अधिकार है लेकिन मैं सोसता हूँ मुझे नहीं है कुछ पास्टर लोग आपके खुद के आपके खर पे आके बलेंगे वो निकाल दो ये निकाल दो आउंगे परियल लेवल आफ अथारटी ले पढ़ना चिन्न पाया अंधा अधा अथारटी ले पोल् SiL लेकिन मैं अपसे घोते हूट और चलाते हूटेल हूँican है उसे निकालो नहीं सकते लेकिन मैं आपसे एक बात कहूँ अब उस जगे में फोटोस नहीं है मैं येड़ुतर नहीं सोल ले मैंने निकालो बोला ही नी क्यों निकाले मुझे नहीं पता ये सब हम कहने की जरुवती नहीं है मैं विश्वास करता हूँ देखो हम जो क्या करते हैं ये निकालो वो निकालो तभी प्रभुती में आशिश देगा ये बोलते रहते परमेशर की भलाय का वा नुपाव करने लगा समझो सब कुछ होड़ देगा चर्च में भी कुछ लो कुछ कारे करते हो सही निये मुझे पता है देखो एक बार हम बोल सकते हैं मत करो करके लेकिन उनको पहले से ही पता है जो कर रहे गलत है फिर भी पास्टर है इस वज़े से हम बोलते हैं उसके बाद प्रभु के हाथ में ने छोड़ देना है उसके बाद परमेश्वरी उनसे निप्टेगा कुछ लोगों को उसके पर भी गुसा आता है यह सब को जानते वे भी कुछ नहीं बोलते हैं फिर भी सबी से हसी मजाग करते रहें सके बाद परमेश्वरी उनकिta सिर्ची पेश्णा एक सिग्रेट पीने वाले से जाकर में हसी मजाग से बाद चहरो, भी सोत्ती बाद पीओ आहो सिग्रेट पीना उससे मेरा कोई लेना देना नहीं और मैं किसी से भी मिलू तो मैं किसना हो से कि इतने खुशी से प्यास से बात कर सकूँ अतना कोशिश करता हूं पेसी ठेजर पें बात करता रहोंगए और विश्वास करतो एक दीन हो छोड़ देगा और विश्वास करता है और मैं बहुत कर तुछे विश्वास करता है और मैं जाकर बोलने की जरूरत नहिंगे अंगाने पौराडी ब्र teen करा जले लेंडि वेलीलर वर्र तुकागे और वो खुद संगर्श उठा रहे हैं उसमें सिर्फ बाहर आने के लिए और मैं जाकर उसे कुछ बोलने की जरूरत नहीं और परमेशर की भलाई का अनुपाव करें तो खुद बदलेंगे हम जर अच्छी तर सोच के देखो हम जरूर बदलना ही है आप जितना जितना प्रभु की भलाई का अनुपाव करोगे उतना उतना बदलते जाओगे परमेशर का आशीश का अनुपाव करते करते आप बदलने लगोगे एक बात आज आप पक्की तोर पे विश्वास करना है इस चन परमेशर तुमें आशीश देगा विश्वास करो इस चन प्रभु मुझे आशीश देगा और इस चन परमेशर मुझे एक बहुतायत का आशीश दे सकते इसलिए ने कि मैं भलाऊं बलकि ज़े वो भले इसलिए और मेरा विश्वास उनकी भलाई परे और आपका विश्वास सच में न की भलाई परे क्या खले अपने बारे मत देखो अपने आखे उठा कर उनकी तरफ देखो अवरोड ये गुड़नेस से निए पार रहें और आपका विश्वास न की भलाई परे न है और उनकी भलाई का मैं अनुभाव करू ऐसा सोच यल्ला रीदी लियों हार प्रकार से और उनकी भलाई जब आप देखोगे शंगाए आपके पर प्रक्रटर है और उनकी भलाई जब हम देखेंगे आपको इक बड़े पैसे की बेदारी आने लगे जब हम उनकी भलाई देखेंगे हमार एखर के अंदर की सारी समस्या निकल कर एक समाधान आने लगेगा पहले उनकी भलाई तुम इस शंज अनुभाव करना है बड़ी मात्रा में एक बहुतायत का आशिश में देखना है और एक बहुत बड़ा आशिश मुझे पर होना है बड़ी अलवुला कत्तावे आशरोदी के मुढ़िया ना नंबर है और बड़ी मात्रा में प्रभु मुझे आशिश देखता है में विश्वास करता है और एक बड़ा आशिश मुझे देखता है में विश्वास करता है कभी एक दिन ने आज प्रभु मुझे देखता है आज एक बड़ा आशिश मुझे तुम्हे अभी दोगे आप भी मेरे लिएक बड़ा चमतकार करोगे और मेरा विश्वास में आपके भलाई पर रखता हूं और बात यह है मुख्य बात यह है कि उनके भलाई पर अपना विश्वास रखना अब उस चक्र से बाहर निकाल कर यह विश्वास करना कि जो है उनके भलाई पे मैं विश्वास करता हूँ और वो मुझे आशीश देगी इस वक्त ही प्रभू मुझे बहुतायत में आशीश दे सकता है अब भी और उनके भलाई पे मैं विश्वास करता हूँ वो बहुतायत से मुझे आशीश दे सकते और मनिश्य के पास जाकर सबसे पहले परमेशर अपनी भलाई उन पर प्रगट करता है आदम हवाक उन्होंने बनाया और बाइबल कहती है कि उन्होंने उसे आश्षीश थी और अभी तक उन्होंने कुछ करना शुरू भी निकिला यह नोड़ा गुड़नस यह नोड़ा ब्लेसिंग एक्सपिरियंस पनीट आपरमों पर यदाद पनेंट रहा है और कुछ भी करने से पहले प्रभु ने कहा पहले मेरी भलाई मेरी कृपा का मेरी बहुतायत का तो अनुबाव कर फिर जाकर कुछ भी करने परमेशर अबराहम के पास आते समय कहते हैं और तू अपने लोगों को और अपने देश को छोड़ कर बाहरा और तू जिस जिसको सोचता है कि यह मेरा भर सहारा है उन साले सहारा को तोड़ कर बाहरा और मुझे मेरी मा मदद करेगी, मेरी पिता मदद करेगी, मेरी भाई मदद करेगी, मेरी बडिमा मदद करेगी, मेरी चाचा मदद करेगी, मेरी नाना मदद करेगी, उन सब को छोड़ के बाहरा अंगन कोजनी तनिया हुआ उसमें से तू थोड़ा बाहरा मैं तुझे आशीश दूँगा उन्होंने ये नहीं कहा कि तुम खुद को बदलो और परमेशन ने व्यक्तिका तौर पे जाकर तु बदल ऐसे नहीं कहा तु ये चोड तु वो चोड तेरी आदत बदल नाए तु सुधर नाए मैं तभी तुझे आशीश दूँगा तु जो इसमें से बाहर निकल फिर मैं तुझे जो अच्छा चल के दिखा मैं तुझे आशीश दूँगा तु जब तक तु उनकी सहारे पे आशीर वाद दूँगा तु सोचेगा कि इन सारे लोगों की वज़े से मैं आशीश दूआ इसमें किसी का नहीं सिर्फ मेरा हाथ है ये तु जानना है तु पहले इसमें से बाहर आ मुझ पर भुरू सकते मेरी भलाई पर विश्वास करे परमेशर उसे देखकर कहते है मैं तुझे आशीश दूँगा मैं तुझे एक महान राष्ट्र बनाऊँगा मैं तेरा नाम प्रसिद्ध करूँगा और जो तुझे आशीश देगा मैं उसे आशीश दूँगा और अबराहम जो कुछ भी नहीं जानता था उसे बुला कर कहते है मैं तुझे आशीश दूँगा अबराहम के लिए सिर्फ उसको जो बच्चा पैदा होना था उसी वादे का थोड़ा देरी हो गया बलकी और कोई आशीश में देरी होई हर एक बात में वो बहुत जल्दी जल्दी आशीश दुआ और बारवे अध्याय में पढ़ कर देखो प्रभुने का मैं तुझे आशीश दूँगा आपर गाम सिलव सीमाना अरनान बोड़रे हैं फिर्विध्या में पड़कर देखो, लिखा गया जिए घूं धन संपन्न था हार मामले में उसके पास बहुतायत से था अधूं बलड़िपनाला। वनलर्ची कडियाँ थी वो भी जो कई सालों से कमा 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 के रखावा वो आशिश नहीं था और बहुत ही कम समय के अंदर अबराहम बहुत धन्वान हो गया और यह एक आश्चेर जनक उन्नती है एक ही साल में कहां से कहां पहुत जाएंगे बस एक ही साल में और ऐसा आश्चेर करने वाला एक उन्नती प्रगति किसको परभुने दिया ऐसा में सोच रहा है और जिन को मैं जानता हूं उनके बारे में सोच रहा है मैंने बताया ना एक पास्चर थे जो एक साल के अंदरी 300 कलीस्याओं को शुरू किया और एक जन मैंने पहले भी कहा है मैंने पहले भी कहा है आपपामा कुड़िते अंद पोन्न वीटले कलेना अमोद कुड़िते अंद वीडियों विद्धित आंगे अर इतने कर्जे में आ गये थे उनकी पत्नी को जो उनके माता पिता ने जो घर दिया था वो भी जो है उन्होंने बेच दिया वो बेच थे समय वो पत्नी कितना खश उठाई यो संद वीड नम विक्रम में वो हमारा खुद का घरम बेच रहना फिर एक ऐसा घर हम खरीज सकते हैं क्या अर हमने तो खुद से होकर एक घर खरीद ने पाए लेकिन हमारी माता पिता ने जो दिया वो भी बेच ना पड़ रहा है उनके पती आंड और कुरी तो एक उनको प्रकाश्चिन आया प्रभू मुझे आशिश देंगे एक इस साल में फिर पिया वीड़ वाएंगी टर फिर से उन्होंने घर खरीद लिया इस साल घर बेचना और अगले साल एग घर खरीद ना है कोई साधारन बाते के सोचो अब उनके बस कितने घर पता है चन्नाई में घर बॉंबे में घर हांग कांग में घर तीन घर रखे वें वह बेचावा घर के बाद कभी घर लेवल ते एक ही साल के अंदर एक ही साल में बहुत अमीर आदनी बन गए वह घर बेचने से पहले जो बिजनेस करते थे वही बिजनेस बेचने के बाद भी कि पर मेश्वर ने उन्हें उत्ते ना अशिशित किया आज इनके साथ कोई बिजनेस करना है तो वह कहते हैं कि पहले 40 लाक रुपए रखने हुँग उनके कमपनी का नाम देने के लिए 40 लाक रुपए और इसे कहते हैं आश्चर इजन कुननती मैं एक बात बोलूँगा तो आपको लगेगा एक बहुती विरोधा विस तक बात है उनको कुछ बुरे यादते हैं और बहुत से लोग मुझे देखकर पूछते हैं और ब्रदर, एपड़ी हमेर वीवलौ आश्चर अधी के पट्थार हैं कैसे ब्रदर, कैसे वो इतने आश्चषीत हुए और ये उनके भलाई की वजे से नहीं बलकि उनका विष्वास परमेशर की भालाई पर परमेशर की कृपा पर इस वजे चार FLU वो कि भालाई पे विश्वास करता है और उनसे बात करते से मोने एक बार कहां मेरे से कहां ऐसे गलत आदत मुझे है लेकिन एक दिन मैं छोड़ दूगा मैं विश्वास करता हूं और यह पर क्या करांगा बहुत से लोग पूचते कैसे वो इतने आशिशित हुए वो इतना ठीक नहीं है न कैसे प्रभुने उन इतना आशिशित किया लेकिन उनको परमेश्वर की भलाईप का एक प्रकाशन मिल गया आज मैं जैसा भी हूँ तुम मुझे आशिश दे सकते हो उनको पता है मैं जे बदलना है अर उन्होंने ही जो है वो बात खुली करके मुझे कही उनको पता है लेकिन उन प्रभु की भलाई का आशिश दे सकते है अगर उनकी भलाई पर तुमें विश्वास है तो इस सीशन पर मेश्वय तुम्हें बहुत तायत से आशिश दे सकते है पत्रस के बारे मैंने कहा है ज़र सोच कर देखो और इंसिडेंट ले बाइबल ले और बाइबल की एक घटना है पत्रस अभी तक जो एश्व का चेला ही नहीं बना इस पत्रस के पास जाते है उस दिन देखेंगे तो पत्रस पूरा दीन मचली पकड़ने की कोशिश करके उसे कोई मचली मिली नहीं पूरी तरह से वो असफल रहा वहाँ इस जाते है इस पोईट तरी यांकोड़वा मीन पुड़ी के पॉला चलो मेरे साथ आजो हम मचली पकड़ने जाएंगे और उस देखो इतनी मचली यां देते हैं इतनी मचली यां मिलती है सभी लोग के अचीत तरह ध्यान देती है इतनी मचली यां मिलती है नेट वड़ईर अमारी इरके चाल टूटने जैसे और नाव डूबने जैसे दो नाव, इतनी मचलियान, तो क्या तभी पत्रस बहुत अच्छा इंसान था क्या, पत्रस जो है, येशु कुड एरकमो दे, इन्नो मारवेंडी आला था उनको, अगर आप मुझसे पूछोगे, तो पवित्रात्मा से भरने के बाद भी पत्रस में और बहुत बदलाव आना बाकी था, आप पुड़ी पत्टा और पेद्री का अंदा नेर्टल है, और अवलोर सड़न मिराक्ल, पिरिय ब्लेसिंग, पिरिय मिराक्ल आंडर सेंजर, लेकिन वो छट से उस समय घुटने पर आया और कहने लगा, प्रभु मुझसे दूर चला जा, मैं उतना योग्ये इंसान नहींूं, आप रहां प्रभु ने वहाँ कोई प्रचार किया, बस उन्होंने एक चमतकार किया, तो देखो यहाँ प्रभु ने उनके लिए भलाई का चमतक मैं एक बात कहता हूँ, यहन्द टाइम में नील डोन पनी, जोओं पनी मिराकल रिसीव पनने दिल्ले, और मैं कभी भी घुटने पर आके प्रातना करके चमतकार नहीं पाया, लेकिन चमतकार होने के बाद मैं घुटने पर आके प्रभु को धन्यवाद प्रातना करके, जो मेरे लिए चमतकार हुआ, तो मैं घुटने पर आकर उनके लिए जो है धन्यवाद और प्रातना करने ले, कभी चमतकार होने के बाद, उसमें मैं परशित हो करूँ, प्रभु मैंने कुछ भी ऐसा किया, और मेरे लिए ऐसा चमतकार, अईसा कोई अनुभव आपके साथ हु आप ही से वैसा अनुभव सभी के लिए होगा, पर मेशरा कर तुम्हें आशिशित करोगे, उनकी भलाई पर विश्वास रखो, प्रभु से कहा है, हाँ प्रभु, अब मैं जान गया, अब तु मुझे आशिशित करोगे, डाड़ी, अब मैं जान गया, कि आब आप मुझे आशिशित करोगे, आब आप मुझे आशिशित करोगे, क्योंकि आप भले हो, आज आप मेरी तक्दीर गदल के रख सको, यहनोडी विश्वास अउगलोडे गुड़नेस ले, मेरा विश्वास आपकी भलाई परे,нокि अअधि ले विश्वास आपकी करे, अखिर मैं कह के मै और हाली में हमने उड़ाव पुत्र के बारें बहुत पढ़ा लम पोईट उदारे तनमा रंदेट तिरंबी बारा और सबको जाने के बाद जो है वो बेगदम बरबाद होकर वो वापस आता है वो जब आता है परमेश्वर ने उस समय अपनी भलाई अपनी क्रिपा उन पर द अब इसे मैं तुझे उच्टावनी देता हूं अब इसे सही से चल के दिखाओ तो तुमको ठीक होगा तुमको ठीक होगा मैंने तुम्हे चांस दिया था तुमने वो चांस गवा दिया तुमने सब कुछ उड़ा कर जो है खाली हात आए इनी यहां पेच्छदा नहीं क्या अब इसे तुम सिफ मेरी बात सुनना है तुम सिफ मेरी बात सुनना है तुमको ठीक होगा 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 वो दोड के जाके गले लगा कर, उसे चूम कर, क्या वो ऐसा कोई काम करके जहां पर जाके जाके गले लगाने के लिए, वो जाकर इसे चूमने के लिए, वो हमारे बच्चे ने हमारे देश का नाम रोशन किया है, ऐसा क्या थो उन्हें किया है, और गले लगाने के लाइक ये भी काम ने किया, ये सारी दुन्या के मसीह लोगों को कप्तो समझ में आएगा पता ने, ये उन्हें में पनले, इसने कुछ भी नहीं किया, ओड़ी पया वो आपके उसे गले लगाकर उसे चूमते हैं, और पर कहते हैं इसके लिए अच्छी बिरियानी बनाओ, आप दीन रहे हैं, और कहते हैं, आओ हम सब मिल के खाएंगे, खुशी मनाएंगे, और गुडनेस हैं, नहीं एपडिया दिरु पाना, ना नॉमन नलाम है, ना प्रमेश्वार की भलाई लिए को प्रमेश्वार की भलाई मगोत syफ और उसके पास जाकर वो अपनी भलाई दिखाते हैं यहाँ पर आए सभी से कहता हूँ पर मेश और अपनी भलाई दिखा रहा है उनके भलाई पर विश्वास रखे उनके भलाई पर विश्वास रखे और यहाँ पर सभीको मैं कार्य करने के लिए कहना चाहते हूं सभी लोग एक प्रार्थना करेंगे आपको क्या करना है पुछेतो पहले आप जिन जिनको अपना विरोदी समझते हैं शत्रू समझते हैं उनके लिए आश्षीषटो जीन जिन को अइससे कि उनसे में आगे बढ़के दिखाना उनके खड़े रह के दिखाना उनके लिए थिम्हें आशीर तो जो लोग आपको लगतां कि थीक नहीं है वो लोग डेंगे वैसे उनके लिए आप प्रातना करके आशीर दे अगर प्रभु उन्हें आशिष दे सकता है अगर आप विश्वास करते हो तो तो तुम्हें भी प्रभु आशिष दे सकता है ये विश्वास करना असान होगा प्रभु तुम्हें आशिष दे सकता है ये विश्वास करना असान होगा क्योंकि और शिलर सरी ले कि आप अप लग से उसे कुछ लोग आप ​ ठीक यह प्रभू नहीं है आप अप यूगी नहीं है यहे साफ सोचते हो जब आप उन्हें जो है योग्य समस्य हो तो आप भी यूग्य हो जाती है जब आप उन्हें यूग्य करते तो आप भी योग्य बन जाते हैं और विश्वास करें कि जो है परमेश और आपके शत्रों को भी आशिश दे सकता है पुरे दिल से आप उन्हें आशिश दे उन्मी ले आशिश दे सच में आशिश दो मैं बोल रहा हूं इसलिए जया है ठीके प्रभू मैं पाउग बुदर को आशिश देता हूं ऐसे मद बोलो दिल की गहराई से आपको कहना है और उन्हों बिजनेस में है तो उनका बिजनेस अच्छा बढ़ना है प्रभू अगर वो सेवकाई में है तो उनका सेवकाई अच्छा बढ़ना है प्रभू अगर आपके साथ काम करने वाले इनसान जारतब लिए, FROM Heat रुषा प्र मेजोन ऐस तो सबया है, तो रहा प्रह्णों इन्ता करें वाध्ष्छा Колुभे प्रभाविस्षद्ट्टा करें प्राईंस वो लिखने वाले सभी लोग आशीश दे रहें क्या अच्छा आशीश दे ओले और वो परिवार में अच्छे खुश रहे साशीश दे अच्छी आरुगे ता मिले ऐसे आशीश दे अच्छी समृद्धी आने के लिए आशीश दे अच्छा शीश दे रहें अच्छा दे अच्छा आशीश दे अब मैं जान गया कि तुम मुझे भी आशिष देसे, मेरा विश्वास आपकी भलाई पर है, और मेरा विश्वास मेरे कर्मों पर नहीं, और ना तो मेरा विश्वास मेरे सुधारने पर है, मैं कुछ बदलूगा, मैं कुछ बदलूगा, तो इप्रभु मुझे आशिष देगा, हम जाकर सभी के पास क्या बोलेंगे बतार, मैंने सब को छोड़ दिया, मैं बदल गया, इसलिए प्रभु ने आशिष, आप भी बदलो, तब तुझे प्रभु आशिष देगा, तो हम सारा महिमा किसको देते हैं, हम बदल गया हैं, हमारे बदलाव को हम सारा श्रय देते, हम सबी के पास जाकर परमेश्वर की भलाई के बारे में नहीं, अपने भलाई, अपना बदलाव जो हैं, उसके बारे में बोलते हैं, मैं कितना अच्छा हो देखो, मैंने सब छोड़ दिया, इसलिए प्रभु ने मुझे आशिष दिया, तू भी अच्छा हो, तब परमेश्वर तुझे आशिष देगा, मैं कहता हैं, पहले प्रभु के आशिष का अनुभाव करो, अपने आप अच्छे हो जाओ, अपना विश्वा सुन की भलाई पर रखो, एक साधारन बात लगती होगा, लेकिन प्रभु से कहें, प्रभु मैं जानता हूँ कि अब तुम मुझे आशिष देशत, और अप जैसा भी हूँ, मैं वैसे में तुम मुझे आशिष देश, मुझे बदलना है, यल्लार में मुझे आशिष देश, लेकिन परमेशन आप मुझे आशिष देश, अब मैं जो हाल में हूँ, इपरक्र इन्दा कैरक्टर ले, आप जो मेरा चरित्र है, इसी शन प्रभू मुझे आशिष देगा, उनकी भलाई की वज़े से, और इस समय मेरा विश्वास उनकी भलाई पर है, प्रभू मेरा विश्वास आपकी भलाई पर है, आप मुझे आशिष दे सकते हैं, इस शन आप मुझे आशिश दे सकते हो बहु तायद से मुझे आशिश दो आप मुझे स्वास्ते से आशिश दे सकते हो और मेरे परिवार में आप शांती में आशिश दे से मैं आशिश दो बहु तायद से आपकी भलाई की वदे से इसा जब आप बोलते होते एक आलोकिक कारी अपकी चीवन में होगा एक आलोकिक बात होगा आलोकिक कारी होगा कर दो कर दो हम सभी लोग खड़े होंगे